हेलो वाइद वेलकम टू माय यूटूब चैनल आज के वीडियो में हम लोग यलो वाइन मोजय का भींडी के बारे में पढ़ने वाले हैं देखते हैं कैसे भाइलता है और कौन से भाइलशससे पहलता है दूसरे पौदों में किस परकार जाता है और इसे हम किस परकार रोख स इसके सेंटम्स देखने वाले हैं तो में सेंटम आप दिजीज इस वाइन क्लेयरिंग फारवर्ड वैनिलर क्लॉसिस आप दा लेव्स चलो इस लाइन का आर्थ समझते हैं यह भींडी की लेव्स तुमको दिख रही होगी यह इसकी वाइन है यह इनसे डिवाइड होती है वाइनलेट निकलती है यह जब सौस्त पधा होता है तो यह ग्रीन कलर की होती है लेकिन जब इंपैक्शन हो जाता है तो यह यलो कलर की होने लगती है और दीरे-दीरी यह पेल कलर की हो जाती है अब देखने वाले हैं आगे इसके कौन से लच्छन है दूसरा इसका महत्पुल सेंटम्स ये प्रूट और डॉर्प्ड इसके फल जो होते हैं वो छोटे रह जाते हैं चलो देखने वाले हैं कोजल वाइरस डवाइरस रिसपॉंसबल भार्दा डिजीज है विकस वाइरस और यलो वाइन मोजेक वाइरस और वाइरस के बारे में पता नहीं किस प्रकार या फैलता है और कुछ ज़्यादा पता नहीं है इस बारे में ट्रांस्मिशन कापूर और वर्मा के हिसाब से कि यह पता नहीं है कि इसकी कटे हुए पार्ट से भी इंफेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता है इस बारे में कोई जानकारी नहीं प्राप्त है यहीं आगे बताया गया है नौट मच इस नोन आप पाप इस नेचर अप इस वायरस अब आगे दिखते हैं अब अडर आर्टिफियल कंडिशन इट कैन भी टांस्मिटेड अंट गरॉप इचन दे लिटर नेचर पूर दे रिपूर अलगे अब थान वायरस इस के इस तॉर पूर्थ दीशन में टमें इन अट वायरकरे वायर परसाइट इन दा फिमेल वाइट प्लाई दो आउट इट्स लाइफ इस दा इंसेट इन अलोग तो फीड अन डिशेट प्लांट फॉर्ड शिक्स हावर डिजीज मनेजमेंट दिखने माले एड़ प्रजेंट नो डिफाइन कंट्रोल मेजर आर नोन सैनिटेशन इस जनरल मैजर्ट रिमूव द वाइरल डिजीज सैनिटेशन इंफेक्शन को दूर करने का बहुत ही अच्छा और सरल सरल उपाय है सैनिटेशन जैसे हम किसी हमारे खेत में या हमारी फेड में जो पौधा लगा है और वो इंफेक्टेड है तो उसे हमको हटा देना चाहिए यह और कटे हुए जिससे हटाया गया है जैसे आप हाँ से अटा रहे हैं तो हाथ को धुल लेना चाहिए तब ही दू आमा निलचड़ जिसे वाइरस से बचा जा सकता है और पौधों को बचाया जा सकता है वराइटी पूसा स्वानी इस रिपोर्टेड टू दा टॉल्रेंट एका टोस और रोगार इस्प्रेश है वी रिपोर्टेड टू रिडूस डिजीज एनिसीडेंस स्वाल जिना मुली थैंक यू रेंड